hello everyone, आज मैं बनाऊंगी chane ki dal ka Paratha. ये बिहार का one of the famous dish है। बिहार में दुल्हन अपने ससुराल में फर्स्ट रसोई में चने का दाल का Paratha पूड़ी के साथ खीर बनाती है। ये वहाँ का रिचुअल भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम 250 ग्राम chane ki dal लेंगे। अब इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लें। एक कुकर में चने की दाल को ले लें। 250 ग्राम दाल के लिए दो गिलास पानी ले लें। अब उसमें नमक और हल्दी ऐड करें। हाई फ्लेम पर तीन सीटी लगा दें। अब हमारे दाल 95 परसेंट कुक हो चुके हैं। अब इसे चेक कर लें कि 95 परसेंट पक चुके हैं या नहीं। जब ये पक जाए तो इसे एक प्लेट में निकाल लें। निकालने के बाद इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दें ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। अब एक मिक्सी के जार में इसे पीस लें। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। दाल को मैंने थोड़ा दरदरा ग्राइंड कर लिया है। एक कढ़ाई में ऑयल को डालें। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो उसमें थोड़े से जीरा डाल दीजिए। अब ग्राइंड किए हुए मिक्सर को कढ़ाई में डालकर 10 मिनट तक रोस्ट करना है। अब इसे चलाते हुए रोस्ट करते रहिए। जब इसका पानी पूरा सूख जाएगा तो इसे ये भुरभुरा सा हो जाएगा, तब इसे एक प्लेट में निकाल लें। Paratha बनाने से पहले इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दें। अब एक आटे की लोई बनाइए और उसमें इसकी स्टफिंग को फिल कर दीजिए।
अब इसे पेस्ट्री।
रोल पे सर्कल शेप में बेल लें। अब इसे तवे पे अच्छे से सेक लें। अब जो तेल आप पसंद करते खाने के लिए उसे पराठे के ऊपर लगा लें। आप बटर का भी यूज कर सकते हैं। हमारा चने का दाल का Paratha बनके तैयार है। कहते हैं जब ये Paratha बनाया जाता है तो बिना खीर के नहीं बनाया जाता है। पराठे को खीर के साथ सर्व करें और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share, comment and subscribe my channel.